कल्पना कीजिए, एक समय था जब सारी दुनिया खतरे में थी। भगवान और असुर दोनों के बीच एक ऐसी लड़ाई जिसमें सब कुछ दांव पर था। कौन विजय पाएगा? कैसे एक समुद्र का मंथन दुनिया को अनंत शक्तियों का सागर बना गया? और आखिर कैसे इस कठिन युद्ध के बीच से निकला विष जो सब कुछ बर्बाद कर सकता था? हम बात कर रहे हैं समुद्र मंथन की, एक ऐसी कहानी जो आपको अंदर तक हिला देगी। आज हम इस कहानी के पर्दे उठाएंगे और जानेंगे कुछ ऐसे राज जो शायद आपको अब तक नहीं पता थे। वैसे क्या आप सोच रहे हो कि दूध में मक्खन निकालना मुश्किल काम है? तो सोचिए समुद्र को मंथन करना कैसा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, पर यह याद रहे, इस कहानी का हर मोड़ आपको नई सोच और कुछ अजीब ट्विस्ट देने वाला है। ये कहानी शुरू होती है एक भयंकर समस्या से। सारा विश्व विखंडन के कगार पर था। देवता और असुरों के बीच सत्ता के लिए असुरक्षित तनाव था। भगवान विष्णु ने एक उपाय सोचा, समुद्र का मंथन। लेकिन यह काम आसान नहीं था। दिमाग में एक बात रखनी पड़ेगी, इस समुद्र के नीचे छुपी थी अनंत शक्तियां और खतरनाक विष। और यह सिर्फ देवता और असुरों तक सीमित नहीं था। मंथन से कामधेनु गाय, ऐरावत हाथी, उच्चैःश्रवा घोड़ा और लक्ष्मी माता जैसे कई दिव्य वस्त्र भी प्रकट हुए थे। हर वस्तु अपने साथ एक नई शक्ति लेकर आई थी जो विश्व के लिए अनमोल थी। समुद्र मंथन को अक्सर जीवन के संघर्षों का प्रतीक माना जाता है। जैसे मंथन से अमृत और विष दोनों निकले, वैसे ही हमारे जीवन में भी अच्छे और बुरे पल आते हैं। लेकिन जो व्यक्ति धैर्य रखता है वही सफल होता है। ये मंथन हमें सिखाता है कि संघर्ष के बीच भी अपनी मेहनत जारी रखनी चाहिए। देवता और असुर एक दूसरे के कड़वे दुश्मन एक बार के लिए मिलकर काम करने को तैयार हो गए। लेकिन ये एक शर्त पर था, जो भी अमृत निकलेगा उसका सारा अधिकार असुरों को मिलेगा। हम ये डील कुछ ज्यादा अच्छी लग रही है, है ना? आपको क्या लगता है, असुरों ने यह कबूल क्यों किया? जैसे कभी-कभी हम सोच लेते हैं कि पिज्जा में एक्स्ट्रा चीज फ्री में मिल रहा है, लेकिन अंत में पता चलता है कि डिलीवरी लेट होने वाली है। ये मंथन शुरू होता है एक विशाल शिवलिंग जैसे पहाड़, मंदिर पर्वत को रस्सी के रूप में वासुकी नाग का इस्तेमाल करते हुए। दोनों पक्ष अपने अपने हिस्से से समुद्र को घुमा रहे थे, पर फिर होता है कुछ ऐसा जो किसी ने सोचा भी नहीं था। पहला निकलता है हालाहल विष। यह विष इतना ज्यादा खतरनाक था कि सारी दुनिया खत्म हो सकती थी। भगवान का भी समाधान यही था कि कोई इसे रोक नहीं पाएगा। तब एक महान देवता आगे बढ़ते हैं।
शिवजी। हाँ, शिवजी ने इस विष को अपने कंठ में रोक लिया और तब उनका रूप नीलकंठ बना। लेकिन सोचिए, अगर शिवजी नहीं होते तो क्या होता? यह हालाहल विष सिर्फ जीवन को नहीं, पानी तक को जलाने की शक्ति रखता था। इस विष की गर्मी से समुद्र का पानी भी तपने लगा था। इसीलिए शिवजी को अपनी पूरी शक्ति लगाकर विष को रोकना पड़ा। लेकिन एक और चमत्कार यह था कि मंदिर पर्वत इतना विशाल था कि वो समुद्र में डूबने लगा। तब भगवान विष्णु ने अपना कूर्म रूप धारण किया, एक बड़ा कछुआ बनकर, और पहाड़ को अपनी पीठ पर संभाला। ये रूप लोग अक्सर भूल जाते हैं, पर बिना इस रूप के ये मंथन संभव नहीं था। ये तो था पहला संकट, लेकिन ये तो शुरुआत थी। मंथन चलता रहा और धीरे धीरे अमृत के साथ और भी कई चमत्कारी वस्त्र निकलने लगे। कामधेनु, उच्चय श्रवा, लक्ष्मी माता का अवतार। लेकिन सबसे बड़ा दांव था अमृत का। असुरों ने सोचा कि उनका सपना पूरा होने वाला है, लेकिन भगवान विष्णु को कब छोड़ा। एक छल के साथ मोहिनी रूप में विष्णु ने अमृत अपने पक्ष के देवताओं को पीने दिया और असुरों को फिर से धोखा मिला। वैसे आपने कभी सोचा है कि लड़ाई के बीच कोई सुंदर मोहिनी आ जाए तो समस्या और भी बढ़ जाती है या सुलझ जाती है? असुरों ने यह मंथन इसलिए कबूल किया था क्योंकि उन्हें लगता था कि अमृत उनके हाथ आएगा। भगवान विष्णु के छल का उन्होंने अंदाजा नहीं लगाया था। और जैसे पिज्जा की एक्स्ट्रा चीज की डील थी, असुरों को भी आखिर में सिर्फ धोखा मिला। ये एक प्राचीन युद्ध था, सिर्फ शक्तियों का ही नहीं, बुद्धि और क्षमता का भी। आखिरी में विजय उनकी हुई जिन्होंने सहजता से अपनी चाल चली। समुद्र मंथन सिर्फ शक्ति का प्रदर्शन नहीं था। विष्णु का ये छल दिखाता है कि कभी-कभी जीत के लिए बुद्धि और विवेक ज्यादा जरूरी होता है, शक्ति से भी ज्यादा। ये मंथन से सिर्फ अमृत ही नहीं, बल्कि चौदह अनमोल रत्न भी प्रकट हुए थे, जिनमें से हर एक की अपनी अलग पहचान थी। लक्ष्मी माता, ऐरावत, कामधेनु जैसे कई वस्त्र उसी समुद्र से निकले थे और हर वस्त्र ने अपना अलग महत्व निभाया। मोहिनी रूप में भगवान विष्णु का आना एक भूमिका था जो लोग कम जानते हैं। उन्होंने न सिर्फ असुरों को धोखा दिया, बल्कि उनकी बुद्धि को भी परास्त किया। सोचिए, अगर यह छल असफल हो जाता तो असुर अमृत पीकर अमर हो जाते। फिर क्या हम आज एक दूसरी दुनिया में होते? यहां तक कि असुर शासक बनकर इस पृथ्वी का नियंत्रण करते? क्या आप सोच सकते हो ऐसे युग कैसे होते? समुद्र मंथन की ये कहानी सिर्फ एक पुरानी दास्तान नहीं, बल्कि एक याद है कि जिंदगी में भी कभी-कभी हमें मंथन करना पड़ता है। और ये हम पर है कि हम क्या निकालेंगे, अमृत या विष। आप कौन सी चाल चलेंगे जब आपके सामने आएगा आपका अपना मंथन?
अगर आपको ये कहानी ने हैरान किया हो तो जरूर कमेंट में लिखिए कि आपको सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात क्या लगी। अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं, हमें कमेंट करके बताइए और सब्सक्राइब कीजिए Brain Storm चैनल को।